बीत दिन बोलिवुड की जानीमानी एक्शन फिल्मों की डिरेक्टर वीरु देवगन का मुंबई में देहान्त हो गया था कुछ दिनों से उनकी तब्यत खराब चल रही थी जिस वजाए से वैं हस्पिताल में दाखिल थे आपको बता दी कि वीरु देवगन एक बहुत ही जानेमाने एक्शन डिरेक्टर थे साथ ही साथ वै अजे देवगन के पिता भी थे वीरु देवगन जिन्होंने इस इंडस्ट्री को लगबग 80 फिल्म में दी है इतना ही नहीं वीरु देवगन ने अजे देवगन को भी इस इंडस्ट्री में लौच किया था वही बीदे दिन वीरु देवगन के देहांत के बाद पूरे वोलिवुड में दुख की लहर देखने को मिली वही सबसे पहले वीरु देवगन के पार्थिव शरीर को अजे देवगन के घर लाया गया जिसके बाद शाम 6 बजे उनका अंतिम सस्कार कर दिया गया वीरु देवगन के अंतिम सस्कार पर बोलिवुड की जानिमानी हस्तियां शामिल हुई काफी समय से चर्चा में रही रनवीर सिंग की फिल्म 83 की आखिर शुरुआत होने जा रही है जी हाँ बीती रात रनवीर सिंग अपनी एक्टर्स की क्रिकेट गैंक के साथ मुंबई के इंटरनेशनल एरपूर्ट से लंडन के लिए रवाना हुए जहां फिल्म 83 को फिल्म आया जाएगा आपको बता दें कि इस फिल्म में रनवीर सिंग महान क्रिकेटर कपिल देव का किर्दार निभा रहे हैं जिसको लेकर वा काफी एक्साइटिन नजर आए साथ ही यहां रनवीर सिंग के इलावा दूसरे एक्टर्स यैसे की एमी विरख, हाडी संदो, निशांत, धाया, जतिन सरना, साकिद सलीम वा अन्यस्टा नजर आए जो काफी एक्साइटिल लग रहे थे आपको बता दें कि इस फिलम का नाम तरासी इसलिए रखा गया क्योंकि 1983 में इंडिया ने क्रिकेट वर्ल्ड कप चीता था अभिनेता अक्षे कुमार मुंबई से बैंको के लिए प्राइवेट एयरपूर्ट से रवाना हुए जहां उनकी साथ उनकी वाइफ ट्विंकल खन्ना भी नजर आई अक्षे अपनी अपकमिंग फिलम सूर्य वंशी की शूटिंग के लिए बैंको गए है बांदरा स्थित रेस्टोरेंट में संजदत अपनी फैमिली के साथ डिनर के लिए गए हुए थे जहां उन्हें किया गया स्पोर्ट संजदत के साथ उनकी वाइफ मन्नता दत और दोनों बच्चे भी मज़ूद थे लवबर, टाइगर, श्रोफ और डीशा पटानी को जुहुसित एक रेस्टोरेंट में किया गया स्पोर्ट जहां वो दोनों डिनर के लिए आए हुए थे अपने कुछ फ्रेंट्स के साथ जुहुसित पीवियर सिनेमा पहुंची तारा सुतार या जहां उन्होंने अपने दोस्तों के साथ फिलम स्टूडन्ट ओफ दा येज टू देखी फिलमेकर करन जोहर को मुंबई के इंटरनेशनल एरपोर्ट पर किया गया स्पोर्ट जोविदीश से वापस मुंबई आ गए है सारा अली खान और उनके ब्रदर इब्राहम अली खान को उनके फादर साफ अली खान के घर किया गया स्पूर्ट जहां से वो निकल कर कहीं जा रहे थे